Welcome to my channel study room. जी अभी जो मैं एक्सरसाइज कर रही हूँ वो है exercise4b question number 8। जो बुक मैं फॉलो करती हूँ वो oxford7thedition new syllabus mathematics book 2 है। और क्वेश्चन नंबर 7 हमने किया था, अब है क्वेश्चन नंबर 8। ये भी बिल्कुल उसी की तरह होगा, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं एक दफ़ा फिर आप लोगों को बता दूँ। कुछ specialalgebraicidentities हैं, जैसे ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus two A B plus B square. A minus दूसरी आइडेंटिटी है ए माइनस बी का whole square is equal to A square minus two A B plus B square, and third one is this A plus B into A minus B is equal to A square minus B square. ये तीनों आइडेंटिटीज हैं जो कि एक्सरसाइज में यूज़ हो रही हैं। इसके बाद ये चीज़ हम लोग समझ चुके हैं, लेकिन एक दफ़ा फिर बताऊं कि एक फ़र्ज़ करें एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है three x minus five. Three x minus five में ये दो टर्म्स हैं, थ्री एक्स और ये माइनस फाइव, ये दो टर्म्स होती हैं और ये, अ, दो टर्म्स हो गई। एक्स जो है वो वेरिएबल होता है और थ्री जो है वो कोफिशिएंट ऑफ एक्स है और ये जो माइनस फाइव है ये कांस्टेंट होता है। अच्छा, दूसरी बात जो जहन में रखनी है वो ये कि जब भी कोई दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस होती हैं उनको, उनको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं एक दूसरे के साथ, तो जो कोफिशिएंट्स होते हैं, जो कोफिशिएंट जैसे 2 और 3 कोफिशिएंट हैं ये और इनके जो वेरिएबल्स हैं ये सब सेपरेटली मल्टीप्लाई होंगे। जैसे 2 3 से होगा और x x से होगा, 2 3 ज़ा 6 and x into x powers add हो जाएंगी तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। दूसरी बात जहन में ये रखनी है कि फर्ज करें टू एक्स है और थ्री वाई है, तो टू, अ, कोफिशिएंट्स मल्टीप्लाई होंगे टू इंटू थ्री और एक्स और वाई है, डिफरेंट वेरिएबल्स हैं, तो ये x into Y x Y, तो ये क्या आ जाएगा सिक्स एक्स वाई। एक और बात, अगर माइनस साइन है, माइनस माइनस प्लस होते हैं, जब माइनस का, अ, माइनस से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस साइन आएगा, और अगर प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस साइन आता है। प्रोडक्ट में ये कंडीशन याद रखिएगा। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन, अ, जो है वो क्वेश्चन नंबर 8 का पार्ट ए है। इसमें इन्होंने हमें ये दिया हुआ है, इसमें हमने चूज करना है। देख के ही अंदाजा हो रहा है कि ये वाली जो टर्म होती है ये ए हो गई और ये वाली जो है ये बी है, इसका होल स्क्वायर है। हमें ये पता है फॉर्मूला, इसको देख के हमें लग रहा है कि इधर यही वाला फॉर्मूला लगेगा क्योंकि साइन जो है माइनस साइन है। अगर प्लस साइन होता तो मैं ऊपर वाला फॉर्मूला यूज करती, लेकिन यहाँ पर माइनस साइन है, इसको ए कहेंगे और ये है बी और ये माइनस साइन है। अब हमने इस फॉर्मूले में, फॉर्मूला हमें पता है, इसमें हम वैल्यूज पुट करेंगे। A minus B whole square is equal to A square minus two A B plus B square. अब मैं इसमें वैल्यूज पुट कर देती हूँ।
ए क्या है? A three h upon two minus two, इधर ए की जगह मैं ए की वैल्यू रख रही हूँ three h upon two, B की जगह बी की वैल्यू, बी क्या है फाइव के प्लस इधर बी की क्या है फाइव के, इसका स्क्वायर। अब स्क्वायर से हमें, स्क्वायर का मतलब क्या है, टू टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है, थ्री स्क्वायर मतलब थ्री इंटू थ्री, एच जो है एच भी दो दफा होगा, एच इंटू एच। अब वेरिएबल्स आपस में और कोफिशिएंट्स ये अलग, जे इधर जो मैंने बात समझाई थी आप लोगों को अपॉन, अब ये जो टू है इसके ऊपर भी स्क्वायर है, टू इंटू टू, ये सब आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, टू थ्री ज़ा six, two into three into five, h into k upon, ये डिवाइड हो रहा है टू, ये नीचे ही आएगा, plus five into five, five भी दो दफा हो रहा है और के भी दो दफा हो रहा है क्योंकि स्क्वायर है। अब इसके नीचे कोई टर्म नहीं है। अब मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आंसर आ रहा है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन एच, एच इंटू एच, इसकी भी पावर वन, इसकी भी पावर वन, तो एच स्क्वायर अपॉन टू टू ज़ा फोर माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स एंड सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी एच के अपॉन टू प्लस फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव ये है एच और ये है के, राइट। इधर टू और ये थर्टी कैंसिल हो रहे हैं, टू फिफ्टीन ज़ा एच के, और मेरा आंसर क्या आएगा nine h square upon four minus fifteen h k plus twenty five h k. अच्छा ये भी के था ना, ये के इंटू के, तो ये के स्क्वायर हो जाएगा। अब हम चलते हैं, अ, इसके पार्ट बी की तरफ। इसके बी पार्ट जो है वो है minus six n upon five minus three n इसका होल स्क्वायर। इसमें भी बीच में माइनस साइन आ रहा है, ये हमारी ए टर्म हो जाएगी, ये ए है, ये बी है और बीच में ये माइनस साइन है, इसलिए सेकंड फार्मूला हम इस, इसमें लगाएंगे।
A minus B का whole square is equal to A square minus two A B plus B square. अब मैं वैल्यूज पुट कर दूंगी, ये ए है और ये बी है। इधर ए क्या है, minus six m upon five, इसका होल स्क्वायर, माइनस टू की जगह टू लिखा है। ए क्या है, minus six m upon five, B क्या है, थ्री एन अपॉन बी, नहीं सिर्फ थ्री एन है, प्लस थ्री एन का होल स्क्वायर, बी का स्क्वायर थ्री एन का होल स्क्वायर। अब मैं इसको सिक्स का स्क्वायर, इसको मैंने कोफिशिएंट को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करती हूँ, minus six into minus six, M का square m into m upon five, five भी टू टाइम्स क्योंकि फाइव का स्क्वायर। अब ये माइनस का साइन मैंने माइनस ऐसे ही लिखा। अब इधर देखिए, ये इधर सिक्स के साथ माइनस है, माइनस सिक्स एम है और ये भी माइनस है, तो माइनस माइनस प्लस। इधर मैंने बताया था आपको कि माइनस इंटू माइनस ये होते हैं प्लस, माइनस माइनस प्लस, और ये तो है ही प्लस, तो ये हो जाएगा plus two into six into three, coefficients एक जगह और m into n upon five plus, अब थ्री, अ, टू टाइम्स में लिखूंगी और एन को भी टू टाइम्स, थ्री इंटू थ्री क्योंकि थ्री का स्क्वायर भी है और एन पर भी स्क्वायर है। इधर देखें ये माइनस साइन इस पे स्क्वायर था तो ये माइनस माइनस प्लस, माइनस को जब माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस साइन आ जाता है, इसलिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स प्लस थर्टी सिक्स हो जाएगा, m into m m square upon five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये प्लस है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा thirty six, m into n M n upon five plus three three ज़ा नाइन और n into n N square, इसकी भी पावर वन, इसकी भी पावर वन, दोनों ऐड हो जाएंगी, नाइन एन स्क्वायर आ जाएगा। मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा।
आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना नहीं भूलिएगा। Thank you.